हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो एकदम रस से भरा हुआ है। जी हाँ, आपने बिल्कुल अच्छा समझा, ये रसगुल्ला है। इस rasgulle को हमने suji se banae हैं। देखिए किस तरह से बनाए हैं हम इस rasgulle को। बहुत ही आसान है इसे बनाना। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, देखिए एकदम रस से भरे हुए बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक बड़े कप से भरकर एक कप दूध। हमने गैस पर या इंडक्शन पर कढ़ाई रख दी है। दूध को अच्छे से गर्म होने दीजिए। अब इसमें एक चम्मच भरकर बड़े चम्मच से घी हमने इसमें डाल दिया और उसे अच्छे से चला लिए। दूध थोड़ा गर्म हो जाए। दूध हमने बड़े कप से लिए हैं तो उसके आधा हमें सूजी लेनी है। दूध अगर एक कप है तो आधा कप हमें सूजी लेनी है। इसे अच्छे से चलानी है। देखिए इस तरह से अच्छे से चलानी है ताकि सूजी में कोई गांठ ना रहे। अब एक बड़ी चम्मच से इसमें चीनी डाल देनी है और इसे अच्छे से मिलानी है। ये देखिए खूब बढ़िया से चलाते चलाते इसे इस तरह से आपको इस तरह से एक डो की तरह कर देनी है और इसे एक प्लेट में निकाल कर इसे हाथों की सहायता से बहुत अच्छे से मसल मसल कर इसे बहुत ही सॉफ्ट बना देनी है। और ये देखिए अभी गर्म है। छोटे छोटे लोई लेकर हमने देखिए इतने rasgulle बना लिए हैं, सारे rasgulle बना लिए हैं। अब बनाते हैं चाशनी। चाशनी के लिए हम एक भरकर बड़े कटोरे से चीनी ले ली है और उसमें दो कटोरे छोटे छोटे कटोरे से दो कटोरी पानी, छोटी ही कटोरी है, देखिए दो कटोरी हमने पानी डाल दी है। अब हम इसे इंडक्शन पर रख देते हैं ताकि चाशनी हमारी अच्छे से बन जाए, अच्छे से पक जाए। आप इसे गैस पर भी बनाइए, मैं अभी इंडक्शन पर ही बना रही हूँ। ये देखिए चाशनी हमारी अच्छे से पक रही है। इसे धीमी आंच पर ही धीरे धीरे पकाइए और इसे ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनानी है। इसमें दो इलायची हमने कूट कर डाल दी है। अब चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें धीरे धीरे सारे rasgulle जो हमने बना कर रखे हैं इसमें डाल देंगे और धीमी आंच पर ही इसे पकाएंगे। ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करनी है, धीमी आंच पर ही इसे पकाएंगे।
देखिए हमारे सारे rasgulle इसी में चले गए। अब धीरे धीरे ये पकेंगे कम से कम दस मिनट तक। अब हम इसे दस मिनट तक ढककर धीमी आंच पर पकने दें ताकि हमारे सारे rasgulle सॉफ्ट हो जाएं। अब देखिए दस मिनट हो चुके हैं, rasgulle हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। और अब हम इसे प्लेट में, कटोरी या प्लेट में निकाल कर आपको दिखलाते हैं। ये देखिए कितने अच्छे बने हैं सारे rasgulle, बहुत ही सॉफ्ट और रस से भरे हुए हैं। एक बार आप ट्राई कीजिए, बनाकर देखिए घर में, बहुत ही अच्छे बनेंगे और सॉफ्ट बनेंगे। एक बार बनाइए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। लाइक करने में कंजूसी ना कीजिए और कमेंट में हमें ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।